शनिवार तक कोरोना का एक भी केस सामने नहीं आया था, लेकिन रविवार को अचानक एक मरीज की मौत हो गई। एक संदिग्ध की भी जान गई। दो मरीज में कोरोना की पुष्टि हुई है, जिसके बाद से पूरे राज्य में हड़कंप मच गया है। लेकिन इसके बावजूद स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही सामने आ रही है। दरअसल Gaya के अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाजरत BTMC driver Arjun Kumar की मौत हो गई। हैरानी की बात यह है कि अर्जुन में कोरोना के लक्षण दिख रहे थे, लेकिन 5 दिनों से बीमार रहने के बाद भी उसे आइसोलेशन वार्ड में भर्ती नहीं किया गया। इस मौत के बाद प्रशासन की नींद खुली और अंतिम संस्कार के लिए चिता पर रखे शव का ANMMCH के डॉक्टर सैंपल लेने पहुंचे। सैंपल को जांच के लिए RMRI Patna भेज दिया गया है। जांच रिपोर्ट आने के बाद ही मामले की पुष्टि हो सकेगी। आपको बता दें कि कोरोना वायरस को लेकर डॉक्टरों की लापरवाही साफ देखी जा रही है, लेकिन राज्य सरकार ने पूरे प्रदेश में 31 मार्च तक लॉकडाउन कर दिया है। News desk.